Welcome to your favorite channel Concepts and Steps. In this video we will discuss the LCM and HCF of three digits whose are 15, 30 and 90 by prime factorization method. तो सबसे पहला जो मेथड है या स्टेप है वो ये है कि जो गिवन नंबर्स है उन नंबर्स का हमने क्या लेना है prime factors मालूम करना है तो prime factors किस तरह मालूम करेंगे? तो हम बाय prime factorization मेथड के ज़रिए हम उसके prime factors मालूम करेंगे। स्टेप नंबर वन ये है कि जो भी गिवन नंबर्स हो, उसको हमने लीटेस्ट prime numbers पर उस वक्त तक डिवाइड करना है जब तक हमें उसका कोशंट वन ना मिला हो। तो हमने 15 को डिवाइड किया है थ्री के ऊपर। क्यों? क्योंकि 15 is divisible by three and five and fifteen and one but हमने सबसे पहले थ्री इसलिए लिखा है कि थ्री सबसे छोटा नंबर है। थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन कोशंट उसके नीचे लिखना है कोशंट उसके नीचे लिखना है। अब इसके बाद हमने फाइव को डिवाइड करना है तो five is only divisible by five क्यों? क्योंकि ये एक प्राइम नंबर है। फाइव वन ज़ार फाइव कोशंट हमने नीचे लिखना है। फिर इसके बाद टू वन ज़ार two two is a leastest prime number इसलिए हमने टू चूज़ किया। टू वन ज़ार टू यहाँ पर वन रह गया, वन उसको दे दो तो टेन हो गए। टू फाइव ज़ार फिफ्टीन। फिर इसके बाद ये fifteen is divisible by three and five but हमने सबसे पहले थ्री लिखा है, इसलिए कि थ्री छोटा है इस फाइव से। तो थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन। फिर इसके बाद फाइव को डिवाइड करना है, फाइव वन ज़ार फाइव। इसी स्टेप्स को फॉलो करते हुए हमने 90 को भी इस तरह डिवाइड किया है। Two four ज़ार टू फोर ज़ार एट, वन रह गया, वन उसको दे दो तो टेन हो गए। टू फाइव ज़ार टेन। फिर इसके बाद फोर्टी फाइव हो गए तो फोर और फाइव को दोनों को ऐड करो, ये नाइन होता है। तो इस, ये फोर्टी फाइव थ्री पर डिविजिबल है। थ्री वन ज़ार थ्री यहाँ पर वन रह गया, वन उसको दे दो तो फिफ्टीन हो गए। थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन। फिर इसके बाद थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन, फाइव वन ज़ार फाइव। तो हमने स्टूडेंट्स prime factor उसके मालूम किए हैं। फिफ्टीन के prime factor कौन कौन से? थ्री एंड फाइव, हमने वो मल्टीप्लाई फॉर्म में लिखा। फिर इसके बाद थर्टी के prime factor कौन कौन से? थ्री फाइव एंड टू। हमने इस आर्डर में इसलिए लिखा है कि थ्री को थ्री के नीचे लिखना चाहिए, फाइव को फाइव के नीचे, टू इसके बाद हमने लिख लिया। फिर इसके बाद नाइन्टी के prime factors, तो हमने पहले थ्री लिखा, फिर फाइव लिखा, फिर इसके बाद थ्री एंड टू। तो हमने वो नंबर्स लिखिए कि वो जो प्राइम है किस फैक्टर्स है किसके, 90 के। अब इसके बाद स्टेप नंबर थ्री ये है कि इन तीनों नंबर्स के हमने कॉमन लेना है।
तो इन तीनों नंबर्स के कॉमन कौन कौन से नंबर से वो एक थ्री है, एक फाइव है, एक टू है, तो वो हमने लिख लिए और मल्टीप्लाई किया। थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन और फिफ्टीन टू ज़ार थर्टी। फिर इसके बाद उन तीनों नंबर्स में नॉन कॉमन फैक्टर एक ऐसा नंबर होता है कि वो तीनों में कॉमन ना हो या दोनों में कॉमन ना हो तो उसको नॉन कॉमन फैक्टर कहा जाता है, वो है सिर्फ थ्री। इसके बाद LCM हमें पता है common factor multiply non common factor, तो कॉमन फैक्टर है थर्टी, नॉन कॉमन फैक्टर है थ्री, तो LCM उसका हो गया 90। फिर इसके बाद हमने उसका HCF मालूम करना है, तो HCF के लिए ज़रूरी है कि वो हम हमने वो नंबर्स चूज़ करनी है कि तीनों में कॉमन हो। तो इस 15, 30 और 90 में आप मुझे ऐसे नंबर्स बताएं कि वो तीनों में कॉमन हो, तो वो है थ्री एंड फाइव, टू नहीं है। क्यों? क्योंकि टू इसमें कॉमन नहीं है तो हमने इसलिए यहाँ पर नहीं लिखा। तो थ्री और फाइव उसमें कॉमन फैक्टर हो गए। अब हमने HCF मालूम करने के लिए हमने उन कॉमन फैक्टर्स को मल्टीप्लाई करना है, तो थ्री एंड फाइव को हमने मल्टीप्लाई किया, उससे फिफ्टीन आया। तो highest common factor of 15 and 13 and 90 which is equal to 15। तो हमने स्टूडेंट्स दो चीज़ें इस वीडियो में मालूम की, एक HCF और दूसरा LCM। Thanks for watching this video.